देखिए, इंडिया का अभी एक नया बयान आया है जो कि एक बहुत बड़ा बयान है, जिसमें इंडिया बोल रहा है कि वो China का हर एक एक्टिविटी पर नज़र रख रहा है। हर एक एक्टिविटी से मतलब है छोटा से छोटे एक्टिविटी, बड़ा से बड़ा एक्टिविटी, कोई भी डिसीजन वहाँ China में लिया जाता है उस पर भारतीय सरकार का पूरी तरह से नज़र है। और ये नज़र पार्टिकुलरली ऐसा नहीं है कि आर्म्ड फोर्स के लिए है या फिर एयर फोर्स के लिए, ये इंडियन नेवी फोर्स के लिए और Indian Ocean Region को सिक्योर करने के लिए ये स्टेटमेंट दिया गया है। इसके बारे में और समझते हैं। अभी हुआ क्या है कि हम लोग के जो नेवल चीफ है वो बदले हैं और नए नेवल चीफ का नाम है एडमायरल आर हरि कुमार। ठीक, इन्होंने Friday यानी कल के दिन बोला है कि जो China है उसका हम लोग अच्छा से ख्याल रख रहे हैं, अच्छा से पेशी कर रहे हैं, हम लोग उसका हर एक security threat से डील करने के लिए तैयार हैं और अगर नहीं भी हैं तो हो जा रहे हैं तैयार, ये चीज़ उन्होंने कहा है। और उसके साथ ही उन्होंने एश्योरेंस भी दिया है कि हम लोग किसी भी तरह का खतरा अगर आता है तो हम लोग का जो नेवी है वो वेल बैलेंस्ड फोर्स है और वो उस चीज़ का अच्छा से ध्यान रख लेगी। अब आपको ये चीज़ भी समझना चाहिए कि उन्होंने ये भी बोला है साथ ही साथ कि China का रैपिड एक्सपेंशन के बारे में हम लोग को अच्छा से पता है कि China पिछला साल 110 वॉरशिप्स को बनाया है। ठीक, मुझे यहाँ पे जहाँ तक लग रहा है कि ये बात इनको नहीं बोलना चाहिए था, क्योंकि देखिए रैपिड एक्सपेंशन का आपको अगर ख्याल है तो आपको भी रैपिड एक्सपेंशन करना चाहिए, क्योंकि देखिए मैं आपको समझा रहा, देखिए ये वाला इंडियन जो नेवी है, ठीक, इसके पास अभी 170 शिप्स का टारगेट है 2027 तक, और अभी भारत के पास 130 शिप्स है, ठीक, वॉरशिप्स है समुद्र में लड़ने के लिए। पर वहीं पे आप China में देखें तो China के पास कह सकते हैं 355 शिप्स है और ये बहुत ही ज़्यादा है इंडिया के मुकाबले, डबल से भी ज़्यादा, यानी इंडिया ने जो टारगेट फ्यूचर में सेट करके रखा उसका डबल से भी ज़्यादा है ये। और कह सकते हैं आप, ये देखिए वीडियो आप देखिए, यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ कि कहाँ पे है साउथ चाइना सी। मैं यहाँ पे आपको एक लकीर अभी खींच रहा हूँ, उस लकीर को देखिए, उस लकीर में पता चलेगा ये है साउथ चाइना सी, ये है देखिए थाईलैंड है, ये ताइवान, ताइवान के नीचे वाले एरिया हो जाता है साउथ चाइना सी, बगल वाला हो जाता है फिलीपींस सी, ऊपर वाला हो जाता है ईस्ट चाइना सी। एक बार आप इसको फुल स्क्रीन में देखिए, ये देखिए ये है इंडिया, ये है China, ये है साउथ चाइना, ये है ईस्ट चाइना सी और ये है फिलीपींस सी। ठीक, तो आपको यहाँ का पूरा मांजरा अब देखिए यहाँ पे सबसे विवादित जगह ही है साउथ चाइना सी ही सबसे विवादित जगह है। और कह सकते हैं कि China का आर्मी इस एरिया को छोड़ के कभी नहीं आएगा, तो आधा आर्मी तो यहाँ रहेगा, आधा आर्मी इंडियन ओशन में आएगा, उसका ख्याल इंडिया रख लेगा। इसलिए इंडिया कहीं ना कहीं अभी एक पावर कह सकते हैं, एक डेमोग्राफिक लोकेशन जो इंडिया का, वो इंडिया को एक जगह फ़ायदा पे रखता है। इसके साथ उन्होंने ये भी बोला है कि हम लोग का जितना भी मेजर शिप्स है उसमें 28 women officer major rank position पे ऑलरेडी डिप्लॉयड है और ये नंबर आगे जाने वाला है, ये भी उन्होंने बताया एज ए वुमेन एम्पावरमेंट के लिए। मेरे ख्याल से इंडिया को काम करना चाहिए और इंडिया ने जो 2027 तक टारगेट लिया उसको बदल के कम से कम तो 200 शिप कर दो, 2027 तक कम से कम 200 शिप अगर कर दिया जाए तब कह सकते हैं कि इंडिया एक रेंज पे होगा कि 200 शिप हमारे पास है, तुम्हारे पास 355 है, और लड़के देख लेते हैं क्योंकि आधा से ज़्यादा शिप तो तुम उधर ही रखोगे और वहाँ पे हम लोग तुमको आउट रैंक कर देंगे। पर अभी हम लोग आउट रैंक करने का स्थिति पे नहीं है। वो अलग बात है कि अभी युद्ध जैसे स्थिति बिल्कुल भी नहीं है। इसमें आपका क्या विचार है मुझे comment सेक्शन में ज़रूर बताइए। Thank you.